तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Lucknow public school की तरफ से जो भर्ती का नोटिफिकेशन है वो फाइनली यहाँ पे जारी कर दिया गया है। एक गुड अपॉर्चुनिटी है सभी के लिए, ज़रूर अप्लाई करें अगर आप इसके लिए एलिजिबल हैं। सैलरी यहाँ पे दोस्तों पोस्ट वाइज अलग अलग रखी गई, मैंने मिनिमम यानी कि कम से कम सैलरी मैंने बताई है। सैलरी की बात करें तो पच्चीस हज़ार, अट्ठाईस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार तक भी यहाँ पर सैलरी मिलती है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ा कैंपस है, कई कैंपस इनके चलते हैं। ये फाउंडेशन है एक तरह से सीपी सिंह का। इसमें पिछले साल भी आपकी दोस्तों भर्ती निकाली गई थी और काफ़ी बच्चे सेलेक्ट हुए थे, उनसे मेरी बातचीत हुई थी, उन्होंने कहा था सर बहुत अच्छी जो है यहाँ पे जॉब है, यहाँ पे व्यवस्थाएं जो हैं वो आप जब देखेंगे वहाँ जाएंगे तो आपको लगेगा कि हाँ अगर यहाँ पे हमारा सिलेक्शन हो जाता है तो हमारा फ्यूचर सिक्योर है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं इसका डिटेल में पूरा कि किस किस पद के लिए इसके नोटिफिकेशन निकाले गए हैं, कैसे आपको फॉर्म भरना, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, ए टू जेड सारी जानकारी मैं इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, Lucknow public school CP Singh foundation head office A block south city Raebareli road Lucknow. यानी कि दोस्तों ये Lucknow public school का जो हेड ऑफिस है वो लखनऊ में ही है। यहाँ पे अगर हम बात करें नीचे की तरफ, यहाँ आप देख पा रहे हैं फ़ोन नंबर आपको देखने को मिल जाएगा। कोई दिक्कत प्रॉब्लम है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। ईमेल यहाँ पे देखिए इसकी वेबसाइट दी गई है W W dot T H L P S dot A G U dot in. यानी कि दोस्तों आप इस पर भी विजिट करके डिटेल में जानकारी ले सकते हैं। आवर ब्रांचेज नीचे आप देख पा रहे हैं कहाँ पे कौन कौन सी ब्रांचेज ओपन है। सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठासी में पहली ब्रांच ओपन की गई थी लखनऊ में। फिर दूसरी जो आपकी ब्रांच है उन्नीस सौ सत्तानवे में लॉन्च की गई लखनऊ में। तीसरी दो हज़ार छह में फिर लखनऊ में। चौथी आपकी रायबरेली में लॉन्च की गई दो हज़ार छह में। फिर आपकी पांचवी जो ब्रांच है वो फिर से लखनऊ में खोली गई दो हज़ार नौ में। फिर आपका छः नंबर पे देख पा रहे हैं उन्नाव में इनकी ब्रांच दो हज़ार पंद्रह में खोली गई। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रायबरेली में इनकी दोस्तों दो हज़ार सोलह में ब्रांच खोली गई। फिर यहाँ पे आप देख पा रहे हैं दो हज़ार बीस में ब्रांच उन्नाव में खोली गई। फिर नौ में देखिए यहाँ पे आपका लखनऊ में फिर से दो हज़ार बीस में खोली गई। और दस नंबर पे आप देख पा रहे हैं लखनऊ में दो हज़ार तेईस में फिर से ब्रांच खोली गई। टोटल अभी इनकी दस ब्रांचेज चलती हैं आल जो है यूपी। क्लियर हो गया। नीचे की तरफ बात करेंगे, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं रिक्रूटमेंट, ध्यान से आप देखिएगा सीरियल नंबर एक पे देखने को मिल जाएगा पीआरटी, ठीक है, English, Hindi, math, science, social science और म्यूजिक, इतने पदों के लिए आपका दोस्तों टीचर भर्ती इस पे होने वाली है, ठीक है। ये तो हो गए आपका टीचर के पद हो गए। फिर दूसरे नंबर पे है लाइब्रेरियन है, तीसरे नंबर पे अकाउंटेंट है, चौथे नंबर पे एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क है, पांचवें नंबर पर रिसेप्शनिस्ट ओनली फीमेल इस पे अप्लाई करेंगी, छः नंबर पे लैब अटेंडेंट। ये इस तरह टोटल छः छः प्रकार के पद हैं, ठीक है। क्या क्या योग्यता चाहिए, क्या ये चाहिए, नीचे बात करेंगे क्वालिफिकेशन के बारे में, ध्यान से आप समझ लीजिएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं candidate must be at least trained graduate in the concerned subject for the post listed serial number one, यानी कि एक नंबर के लिए जो बच्चे अप्लाई करना चाह रहे हैं वो कम से कम उस सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन हो। अगर बीएड है तो और अच्छी बात है, सेट सीटेट अगर आप क्वालिफाइड हैं तो और अच्छी बात है, अप्लाई जरूर करें, ठीक है। नीचे की तरफ बात करेंगे, यहाँ पे देख पा रहे हैं फॉर सीरियल नंबर टू लाइब्रेरियन की बात हो रही है। इसके लिए मास्टर इन लाइब्रेरी साइंस, यानी कि आपका लाइब्रेरी साइंस से मास्टर डिग्री होनी चाहिए। उसके अलावा मिनिमम थ्री ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए सीबीएसई एफिलेटेड स्कूल से, क्लियर है। फिर यहाँ पे तीन नंबर पे बात करेंगे, अकाउंटेंट का पद है, जिसके लिए दोस्तों यहाँ पे candidate must be BCom oblique MCom और आईसीडब्ल्यू और सीए, इन चार डिग्री में से कोई एक डिग्री उसके पास होनी चाहिए। उसके अलावा उसके पास टैली की नॉलेज होनी चाहिए और एमएस ऑफिस, ठीक है, ये नॉलेज उसके पास अच्छी होनी चाहिए। चार नंबर पे है आपका एलडीसी लोअर डिवीजन क्लर्क की बात करेंगे और यहाँ पे पाँच नंबर रिसेप्शनिस्ट की बात करेंगे। रिसेप्शनिस्ट में ओनली फीमेल अप्लाई करेंगी, लेकिन एलडीसी में कोई भी अप्लाई कर सकता है। एक क्या चाहिए देखिए, तो कैंडिडेट शुड बी ग्रेजुएट, यानी कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, कंप्यूटर की नॉलेज अच्छी होनी चाहिए, experience in public dealing in reputed organisation, और आपके पास दोस्तों पब्लिक डीलिंग जो है आपकी अच्छी होनी चाहिए तो आप अप्लाई कर पाएंगे। छः नंबर पे आप देख पा रहे हैं लैब अटेंडेंट की बात करेंगे तो इसके लिए दोस्तों आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, ठीक है, हैविंग मिनिमम थ्री ईयर एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए सीबीएसई एफिलेटेड स्कूल से दोस्तों आपका तीन साल का एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। अब इन सभी में अलग अलग दोस्तों आपकी सैलरी होगी, ठीक है। नीचे की तरफ बात करेंगे एज की, अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप देख पा रहे हैं application should be between the age group of 25 and forty five years, 25 से लेकर 45 साल के बीच में आपकी जो है एज होनी चाहिए। सैलरी will not be, यहाँ पे पहले से की सैलरी फिक्स नहीं, लेकिन अलग अलग जो है पोस्ट और एक्सपीरियंस में अच्छी सैलरी आपको यहाँ पे मिलने वाली है। बात करेंगे देखिए एप्लीकेशन फॉर्म के बारे में कि कैसे आपको अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सीधा मेंशन किया गया है, application form against the same can be procured from any of our above mention branches, जो ऊपर ब्रांचेज मेंशन की गई हैं, on working days between nine A M and four P M against cash payment three hundred. Application form will be available from twenty nine November दो हज़ार तेईस। यानी कि दोस्तों इसके जो फॉर्म है उनतीस नवंबर तक आपको मिल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और इसका दोस्तों जो फॉर्म फीस है तीन सौ रुपया है। लास्ट डेट जो फॉर्म भरने को नौ दिसंबर है, तो उनतीस तारीख से इसके फॉर्म स्टार्ट है। आप लोग बिल्कुल इनकी ब्रांचेज में ले, जाके ले सकते हैं। तीन सौ रुपये आपको जमा करना पड़ेगा और फॉर्म फिर भर के आपको जमा करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए, candidate have to appear for written test, successfully candidate will be called upon for further recruitment process. इसका दोस्तों आपका एग्जाम होगा, राइटन टेस्ट होता है यहाँ पे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ही यहाँ पे आपका सिलेक्शन होगा। जो आपका डे टाइम है और वेन्यू ऑफ एग्जामिनेशन कब होगा, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सत्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस को आपका डेट फिक्स किया गया है। यहाँ पे देखिए दस ए एम, ठीक है, दस ए एम पे आपको पहुंच जाना है Lucknow public school A block south city Raebareli Lucknow main campus में इसका दोस्तों एग्जाम होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए last date submission for application from nine December two thousand twenty three, यानी कि दोस्तों इसका जो फॉर्म भर के जो जमा करने की लास्ट डेट है वो है नौ दिसंबर दो हज़ार तेईस। उनतीस तारीख से आप फॉर्म मिलना शुरू हो जाएंगे, लास्ट आप नौ दिसंबर तक जमा कर सकते हैं। लोकेश सिंह मैनेजर यहाँ पे देखिए, ठीक है। तो इस तरह से भर्ती है, गुड अपॉर्चुनिटी, आप लोग जरूर अप्लाई करें, ट्राई जरूर करें। अगर आपका इस जगह सिलेक्शन हो जाता है तो फिर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, लाइफ टाइम आप यहाँ पे वर्क कर सकते हो। सैलरी भी इंक्रीज होती रहती है बीच बीच पे, और एक बहुत बड़ा कैंपस है ये दोस्तों, ठीक है। तो बहुत इनके जितने भी ब्रांचेज हैं वो लगातार ओपन हो रहे हैं। अभी देखिए टोटल दस ब्रांचेज इस समय प्रेजेंट टाइम में चल रही हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये आपकी भर्ती की रही अपडेट, तो आप लोग जरूर अप्लाई कर लें। कोई दिक्कत है, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, आपको कुछ भी नहीं समझ आता तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। उसके अलावा अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाह रहे हैं तो दोस्तों जो इंस्टाग्राम का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप इंस्टाग्राम पे ज्वाइन करके मुझसे डायरेक्टली भी बातचीत कर सकते हैं। चलिए दोस्तों आज वीडियो को यहीं समाप्त करेंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को जरूर प्रेस कर लें, ताकि गवर्नमेंट की तरफ से जो भी भर्तियां जारी हों, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर की हो, चाहे वो संविदा भर्ती हो, चाहे वो परमानेंट भर्ती हो, चाहे कोई रिजल्ट हो, सारी अपडेट आपको स्वतः मिलती रहे, आप मिस ना करें। अब इस वीडियो को समाप्त करेंगे। जय हिंद, जय भारत।